Hello everyone, welcome to your YouTube channel science foundation. तो देखिए, आज जो है अपने BSc first year inorganic chemistry की फर्स्ट सीरीज़ है और इसके अंदर मैं आपको 9 या 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा। उन क्वेश्चनों से बाहर आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो इन क्वेश्चनों को आप एकदम क्लियर कर लीजिएगा। तो अपने notes ले लो या फिर अपने सोल्ड पेपर ले लो और कोई भी सामग्री है आपके पास पढ़ने के लिए तो उनमें इन क्वेश्चनों को लगा लीजिएगा। तो देखिए, यहाँ पर मैं आपको इस बात की 100% गारंटी देता हूँ कि जो मैं क्वेश्चन आपको ये सुपर सीरीज़ में बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, और इन क्वेश्चनों से बाहर आपकी जो दो, 2023 की एग्ज़ाम होगी उसमें एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो इनको बिल्कुल क्लियर कर लीजिएगा। और मैं आपको बता दूं कि देखिए, इनके आंसर भी मैं आपको यहाँ पर बता सकता हूँ, परंतु मैंने आंसर पिछली क्लासों में इनके करवा रखे हैं। और अब जो है आपको एग्ज़ाम के आप सभी को पता है कि 15-20 दिन रहे हैं, तो उनमें इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही मैं आपको बताऊंगा। इन क्वेश्चनों को आपको कैसे भी करके क्लियर करना है। बस इनकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, उस पर चले जाना, वहाँ पर इनके आंसर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। आंसर वहाँ से भी देख सकते हैं यदि किसी को जो है notes में इन क्वेश्चनों के आंसर नहीं मिल रहे हैं तो, और बुक भी काफ़ी ने नहीं खरीदी होगी तो इस वजह से इनके आंसर भी आपको टेलीग्राम पर अवेलेबल मिल जाएंगे, वहाँ पर मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। तो इनको ज़रूर याद कर लेना, क्योंकि मैं हर बार आपसे हर साल एग्ज़ाम में बोलता हूँ कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा हूँ, एग्ज़ाम से एक महीने पहले ही मैं आपको सुपर सीरीज चालू करता हूँ, जिसमें 10 वीडियोज़ डालता हूँ एक सब्जेक्ट की, तो उन क्वेश्चनों से बाहर आपके नहीं जाएगा। इस बात की मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ। मेरे से आप स्टाम्प पेपर पर लिखवा कर रख लेना, ठीक है। और मैं बैठा हूँ आपके, अगर यहाँ से एक भी क्वेश्चन बाहर चला जाए तो। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 जो है, देखिए यहाँ पर है, एक आयनिक यौगिक में चतुष्फलकीय ज्यामिति के लिए त्रिज्या अनुपात के मान की गणना कीजिए। और मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं कि ये Inorganic chemistry के अंदर यूनिट 1 है, उसके अंदर ये क्वेश्चन आपको मिलेंगे। यूनिट फर्स्ट के ही क्वेश्चन करवा रहा हूं मैं अभी आपको, तो इन क्वेश्चनों को कर लेना। दो क्लास में आपके जो है यूनिट फर्स्ट क्लियर हो जाएगी, अर्थात एक यूनिट के अंदर से मैं आपको मात्र जो है 15 क्वेश्चन बताऊंगा, और उन 15 क्वेश्चनों से बाहर अगर क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा ना आपको यूनिट के अंदर, तो आप बोल देना यूट्यूब छोड़ दूंगा मैं, ये science foundation यूट्यूब छोड़ दूंगा अगर क्वेश्चन बाहर चले जाए तो, ठीक है। हमेशा हमेशा के लिए डिलीट मार दूंगा चैनल को। तो मेरा विश्वास करके इनको याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर है कि एक आयनिक यौगिक में चतुष्फलकीय ज्यामिति के लिए त्रिज्यानुपात के मान की गणना कीजिए। ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हो चुका है और 2023 के एग्जाम में आने की संभावना है, तो इसको अच्छे से कर लेना। और जो है गणितीय संस्रूपण में ये क्वेश्चन है तो बहुत ही नॉर्मल है, ज़्यादा हार्ड नहीं है और इनके आंसर की पीडीएफ भी टेलीग्राम पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में चले जाना वहाँ पे। देखिए समन्वय संख्या चार अर्थात चतुष्फलकीय ज्यामिति के लिए त्रिज्या अनुपात की गणना कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन इस टाइप से भी आ सकता है और क्वेश्चन इस टाइप से भी आ सकता है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट जो सेकंड क्वेश्चन है आपका वो देखिए दूसरा क्वेश्चन है आपका, ठीक है। ये दूसरा क्वेश्चन देखिए कि यद्यपि क्षारीय मृदा धातुओं में बाह्यतम एस कक्षक पूर्ण रूप से भरे होते हैं, फिर भी ये विद्युत सुचालक हैं, स्पष्ट कीजिए। देखिए जो क्षारीय मृदा धातुओं में बाह्यतम एस कक्षक होते हैं वो पूर्ण रूप से क्या होते हैं, भरे हुए होते हैं, परंतु ये जब भी भरे होने के कारण, एस कक्षक पूर्ण रूप से भरे होने के कारण भी विद्युत के क्या होते हैं, सुचालक हैं। तो इस बात को आपको स्पष्ट करना है। इसका आंसर भी मैंने करवा रखा है पिछली क्लासों में, बोर्ड के ऊपर क्लास ले लेकर प्रत्येक क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट को मैंने करवा रखा है। नेक्स्ट देखिए तीसरा जो आपका क्वेश्चन है, ठीक है, तीसरा क्वेश्चन है ये आपका ध्यान रखना। तो तीसरे क्वेश्चन में है कि आयनिक यौगिकों की विलेयता को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए। आयनिक यौगिकों की विलेयता को प्रभावित करने वाले कारकों का उल्लेख कीजिए और आयनिक यौगिकों की विलेयता की व्याख्या कीजिए तथा विलेयता को प्रभावित करने वाले कारकों को समझाइए। इनको अच्छे से समझ लेना, एग्जाम में भी इस टाइप से अथवा में आपको दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जिस टाइप से मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपका कि विभिन्न प्रकार के अर्धचालकों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। विभिन्न प्रकार के अर्धचालक आप सभी को पता है कितने होते हैं और उनका जो यहाँ पर संक्षेप में वर्णन आपसे पूछा गया है। और ये क्वेश्चन देखिए 2018 में आया है, 15 में आया है, 13 में आया है और 12 में भी आया है। लगातार रिपीट होता जा रहा है, काफी अच्छा क्वेश्चन है, क्लियर कर लेना। नेक्स्ट देखिए त्रिज्या अनुपात क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि त्रिज्या अनुपात क्या है, आयनों की समन्वय संख्या व अणुओं की आकृति से यह किस प्रकार संबंधित है, उदाहरणों सहित समझाइए। देखिए कोई भी क्वेश्चन हो उसके अंदर एग्जाम्पल जरूर लिखना, वहीं से आपको क्वेश्चन का जो है अलग से नंबर मिलने की संभावना होती है। जैसे ये सिक्स नंबर का क्वेश्चन आता है आपके लॉन्ग क्वेश्चन, तो इसके अंदर त्रिज्या अनुपात आप लिख देंगे, आयनों की समन्वय संख्या व अणुओं की आकृति से यह किस प्रकार संबंधित है ये लिख देंगे। और आप अगर उदाहरण भी लिखते हो ना तो छह में से छह नंबर आपके यहाँ पर पूरे मिल जाते हैं। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन आपका जो है यहाँ पर है, लिथियम धातु के उदाहरण द्वारा बंध सिद्धांत को समझाइए। लिथियम जो धातु होती है उसके उदाहरण द्वारा बंध सिद्धांत को आपको यहाँ पर समझाना है, ठीक है। बंध सिद्धांत के बारे में पूछा गया है लिथियम धातु के। नेक्स्ट आपका यहाँ पर कि धात्विक बंध की विवेचना कीजिए तथा इसे समझाने हेतु विभिन्न सिद्धांतों का उल्लेख कीजिए। धात्विक बंध की विवेचना कीजिए तथा इसे समझाने हेतु विभिन्न सिद्धांतों का उल्लेख यहाँ पर आपको करना है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए फायंस के नियम लिखिए। फायंस के जो नियम है ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखना। फायांस के नियम लिखिए, तो इस क्वेश्चन को क्लियर कर लेना, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जालक ऊर्जा से संबंधित, ठीक है, जालक ऊर्जा से संबंधित जितने भी टॉपिक है ना उनको क्लियर कर लेना। नॉर्मल यहाँ से क्वेश्चन बनता है आपके, और यूनिट फर्स्ट में आपको करवा रहा हूँ, वहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनेगा कि जालक ऊर्जा से आप क्या समझते हैं और Na प्लस और Cl माइनस के एक मोल क्रिस्टलों की जालक ऊर्जा आप कैसे प्राप्त करेंगे, जालक ऊर्जा में कौन-कौन से संशोधन होते हैं, जालक ऊर्जा में कौन-कौन से संशोधन होते हैं। और इसके अथवा में है जालक ऊर्जा से आप क्या समझते हैं, जालक ऊर्जा को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में बताइए, और NaCl के एक मोल क्रिस्टल की जालक ऊर्जा यहाँ पर ज्ञात आपको करनी है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर है कि स्टाइकियोमितीय और नॉन स्टाइकियोमितीय, ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है। स्टाइकियोमितीय और नॉन स्टाइकियोमितीय त्रुटियों की व्याख्या कीजिए, ठीक है। 2011, 12 और 16 में पूछा गया है और ये 2021 में भी ये आपके क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट देखिए आयनिक क्रिस्टलों में जालक त्रुटियों की व्याख्या कीजिए। एक नॉर्मल सा क्वेश्चन है, आयनिक क्रिस्टलों में जालक त्रुटियों की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट जो है आपके क्वेश्चन वही रिपीट हो गया, एक आयनिक यौगिक में, ठीक है, एक आयनिक यौगिक में चतुष्फलकीय ज्यामिति जो है के लिए अनुपात के मान की गणना कीजिए ज्यामिति की त्रिज्या के लिए। तो ये जो क्वेश्चन है आपके, इनको क्लियर कर लेना, ठीक है। बार बार बोल रहा हूं मैं, इन क्वेश्चनों से बाहर आपके कुछ भी नहीं जाएगा, इनको क्लियर कर लेना और इनके आंसर आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।